Hello everyone, most welcome to join this session. आज के सेशन में बात करेंगे हम environment एंड ecology बेस्ड कुछ एमसीक्यू पे, जो आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। ठीक है, ये सेशन upsc, UPPSC, फिर आपके tet, सुपर tet, कांस्टेबल इत्यादि एग्ज़ामों के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है। ठीक है, तो चलिए इस सेशन की शुरुआत करते हैं क्वेश्चन के साथ। देखिए, इसमें टॉप यहाँ पे दिखा है मैंने टॉप ट्वेंटी एमसीक्यू। इसमें टॉप ट्वेंटी आपको अटेम्प्ट करने के लिए टेन क्वेश्चन मिलेंगे। ठीक है, एक्सप्लेनेशन ऐसा होगा कि आपके फाइव क्वेश्चन उसमें कवर होंगे और फाइव क्वेश्चन आपको असाइनमेंट के रूप में मिलेगा। ठीक है, तो इस तरह से ये सीरीज टॉप ट्वेंटी की हो जाती है। चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, क्षुद्र ग्रह पट्टी किन दो ग्रहों के बीच है। देखिए, इसमें कुछ जीके के क्वेश्चन हैं, जियोग्राफी को रिलेट करके भी हैं। ठीक है, जैसे ये क्वेश्चन आपको डायरेक्टली environment का नहीं लगेगा, लेकिन कहीं ना कहीं ये ज्योग्राफी का पार्ट है। ठीक है, तो बताइए क्षुद्र ग्रह पट्टी किन दो ग्रहों के बीच है। तो इस क्वेश्चन का क्या जवाब होगा? पृथ्वी और मंगल, मंगल और बृहस्पति, बृहस्पति और शनि, शनि और यम। ठीक है, तो इसका सही जवाब हो गया ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मंगल और बृहस्पति के बीच में। ठीक है, चलिए थोड़ा सा इसके विषय में हम समझते हैं कि क्षुद्र ग्रह पट्टी क्या होती है। ये अगर दो मंगल और बृहस्पति दो ग्रहों के बीच में पाई जाती है तो ऐसा क्या स्थिति है और ये है क्या। ठीक है, तो देखिए ये है हमारा मंगल ग्रह, ठीक है, जिसको हम इंग्लिश में मार्स बोलते हैं। ठीक है, और hold a minute, what is happening, okay, और ये है हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा प्लेनेट जिसका नाम है जुपिटर। ठीक है, ओके, अब हम यहाँ पे बात करते हैं कि एक्चुअल में ये होता क्या है, क्षुद्र ग्रह पट्टिका क्या होती है। यहाँ पे, यहाँ पे क्या है ना, जब मतलब जब यूनिवर्स निर्माण हो रहा है, यूनिवर्स का निर्माण हो रहा था, ग्रहों का निर्माण हो रहा था, गैलेक्सियों का निर्माण हो रहा था, है ना, या फिर छोटे मोटे इम्पैक्ट की वजह से जो चट्टानें टूट के कुछ बेल्ट के रूप में यहाँ पे इकट्ठा हो गई, है ना, तो इन पट्टियों का एक सीरीज किसके बीच में है, मार्स और जुपिटर के बीच में, और इसे हम क्या बोलते हैं, क्षुद्र ग्रह पट्टिका बोलते हैं। ठीक है, या फिर क्षुद्र ग्रह पट्टी बोलते हैं, और इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, एस्टेरॉइड। ठीक है, क्या बोलते हैं, एस्टेरॉइड बेल्ट। तो अगर ये इतना समझ में आ गया तो ऐसे क्वेश्चन आपसे आसानी से बन जाएंगे। ठीक है, और देखिए ये इसको लाल ग्रह भी बोलते हैं मार्स को, क्यों बोलते हैं, ठीक है, इस पे ना आयरन ऑक्साइड की अधिकता है, F E two O three की अधिकता है, जिसकी वजह से क्या है ना ये लाल दिखता है, और इसको हम क्या बोलते हैं, लाल तारा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, ओरंग राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में है।
बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और फैक्ट बेस्ड है। बताइए, अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर या मेघालय? तो इसका सही जवाब क्या होगा? जो ओरंग राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है, ये कहाँ पे है? ये है असम में, ठीक है। ओरंग राष्ट्रीय उद्यान असम में है, ठीक है। अब इसकी थोड़ी सी विशेषता आप जान लीजिए, ठीक है। इसमें क्या है, ये जैसे मान लीजिए वहाँ पे असम के साइड में, असम में ही एक नदी इधर से आती है जिसका नाम है ब्रह्मपुत्रा, ठीक है। अब ब्रह्मपुत्रा के उत्तर की ओर, ठीक है, जो ये मतलब राष्ट्रीय उद्यान है, इसकी स्थिति ये ब्रह्मपुत्रा है ना, तो क्वेश्चन बन जाता है कि ब्रह्मपुत्रा नदी के किस छोर पे है या फिर क्या है, तो इसकी स्थिति ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तर में है, ठीक है। और कहाँ पे है, एक दर्रांग करके लोकेशन है, ठीक है, ओरांग राष्ट्रीय उद्यान दर्रांग करके एक लोकेशन है, ठीक है। और वहाँ का एक सोनी सोनितपुर करके एक डिस्ट्रिक्ट है, क्या है, सोनितपुर करके डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे क्या है, ये राष्ट्रीय उद्यान है। तो इतनी जानकारी है तो आप क्वेश्चन कर लेंगे, ठीक है। ये कौन सी नदी है, ब्रह्मपुत्रा, ठीक है। नदी सीरीज में हम नदियों को भी एक्सप्लेन करेंगे, फिलहाल इतना ही, ठीक है। तो ये फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन पूछते रहते हैं। अभी देखेंगे जो मतलब टेट में डायरेक्टली हेल्पफुल जो क्वेश्चंस बनेंगे, है ना, उसे भी रिलेटेड देखेंगे, और जो बड़े स्तर के क्वेश्चन है उन्हें भी देखेंगे, ठीक है। और देखिए ये छोटे-छोटे क्वेश्चन मिलकर ना एक बड़ा सा आपको नॉलेज देते हैं, जिससे आप कोई भी बड़ा एग्जाम दे रहे हो तो उस वहाँ पे एलिमिनेशन में हेल्प करते हैं, ठीक है। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सा अंग या ऊतक मानव शरीर का नेतृत्व करने के लिए सबसे अधिक संवेदनशील है, ठीक है। मैंने बोला था शुरू में ही environment के साथ साथ आपको कुछ जीके के भी क्वेश्चंस मिलेंगे। तो बताइए कौन सा अंग या ऊतक मानव शरीर का नेतृत्व करने के लिए सबसे अधिक संवेदनशील है? खून, दिमाग, गुर्दा, फेफड़े, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर क्या होगा बताइए? ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब होगा, ठीक है। जो दिमाग है, ठीक है, इंसान का, वो क्या करता है, इंसान के शरीर का नेतृत्व करने में सबसे अधिक संवेदनशील है क्या, दिमाग, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर पढ़िए, ये है थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन, ठीक है। अब इसको ध्यान से पढ़िए और उसके बाद जवाब दीजिए। निम्नलिखित कथनों के आधार पर सही जलीय क्षेत्रों को पहचानिए, वह कौन सा जलीय स्थान है जो, अब यहाँ पे दिया है, मतलब एक स्थिति दिया है, ठीक है, एक स्थिति दिया हुआ है और उसके आधार पे आपको बताना है वो कौन सा स्थान है, ठीक है। ये थोड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। यह भारत के पूर्वी तट पर है, ठीक है। ये आपको बताना है इन चारों ऑप्शन में से वो कौन सा झील है जो ऐसी विशेषता रखता है, ठीक है। हम यहाँ पे हम क्या कर लेते हैं, थोड़ा सा भारत की मैपिंग कर लेते हैं, ठीक है। रफ टफ मैपिंग करेंगे, मतलब बहुत सजा धजा के नहीं करेंगे, ठीक है। रफ टफ मैपिंग करते हैं हम इसका, ठीक है, बस काम चलाओ। ये है हमारा भारत। अब यहाँ पे क्या है, वह भारत के पूर्वी तट पर स्थित है, यानी कि इस क्वेश्चन में जो पूछ रहा है, ठीक है, जलीय क्षेत्र के बारे में, वो कहाँ पे है, इसके पूर्वी तट पे है। पहली बात, और मिनट, इस क्वेश्चन को समझेंगे तो कई सारे क्वेश्चन आपके सॉल्व हो जाएंगे और थोड़ी सी जानकारी भी मिलेगी। यह विश्व प्रसिद्ध पक्षी चिड़ियाघर है, ठीक है। ये जिस झील की विशेषता बताया जा रहा है वो विश्व प्रसिद्ध पक्षी चिड़ियाघर है, यानी कि वहाँ पे बहुत दूर दूर से पक्षियाँ माइग्रेट होके आती हैं, ठीक है, और फिर वहाँ पे निवास करती हैं, ये भी उसकी विशेषता है। यह भारत के प्रसिद्ध अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र के आसपास है। अब भारत का सबसे प्रसिद्ध अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र इसरो कहाँ पे है, ठीक है, अब ये आपको पता होना चाहिए। प्रसिद्ध अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र, ठीक है, किस स्टेट में है ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो इसके आसपास में ही है। यह खारे पानी का झील है। अब खारे पानी का झील जाहिर सी बात है समुद्र से टच होगा। अब बताइए इन चारों विशेषता के आधार पे इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? पुलिकट लेक, कोलेरू लेक, कोलेरू तो कैंसिल कर दीजिए, है ना, कोलेरू तो चले गए आप वेस्टर्न साइड। उसके बाद चिल्का लेक, उसके बाद है डल लेक, डल को भी हटा दीजिए, डल चले गए जम्मू कश्मीर। अब बचा है पुलिकट और चिल्का। अब यहाँ पे देखिए पहला तो पहला ऑप्शन दोनों के लिए कंडीशन सही है, है ना, लेकिन यहाँ पे जो दूसरा है विश्व प्रसिद्ध चिड़ियाघर के लिए, तो इसमें सही जवाब क्या हो जाता है बताइए? क्वेश्चन नंबर फोर का सही जवाब क्या हो जाता है? पुलिकट लेक, है ना। अब इसकी विशेषता हम थोड़ा सा देखेंगे, क्यों? देखिए यह विश्व प्रसिद्ध चिड़ियाघर है, यह भारत के प्रसिद्ध अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र के आसपास है और ये खारे पानी का झील भी है। इसमें इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर ए है वो ज़्यादा सही हो जाता है, ठीक है। अब इसकी विशेषता हम देख लें, जैसे पुलिकट झील जो है दक्षिण भारत में पूर्वी तट पर स्थित है, ये तो हमने जान लिया है ना। भारत की दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। तो आपको ये बताना है कि पहली कौन है, ठीक है। ये फर्स्ट क्वेश्चन है आपसे कि पहली कौन है, कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। ये दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की झील है जो कि तेलंगाना और तमिलनाडु की सीमा पर है। जैसे आपको हम बता दें, है ना, ये है तेलंगाना, है ना, और ये है आपका यहाँ से जाता है नीचे से तमिलनाडु, है ना। अब तेलंगाना और तमिलनाडु के किसके है, सीमा पर है, कौन सी, पुलिकट लेक, ठीक है। अब आते हैं आगे, इसमें यह पुलिकट पक्षी चिड़ियाघर भी है यहाँ पे, ठीक है। और यह हरिकोटा के आसपास है, जो श्री हरिकोटा में है आपका इसरो का हेडक्वार्टर, उसके आसपास में है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, हरिकोटा।
ठीक है, तो इतनी जानकारी है तो आपको पुलिकट झील के विषय में पता चल जाएगी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, नाचने वाले हिरन भारत के किस प्रदेश में पाए जाते हैं? बताइए, गुजरात, मणिपुर, तमिलनाडु या जम्मू कश्मीर? तो क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी होगा इसका राइट आंसर। ठीक है, तो नाचने वाले हिरन कहाँ पाए जाते हैं? मणिपुर में। ठीक है, अब मणिपुर में नाचने वाले हिरन की क्या विशेषता है? इनको ना सांगाई हिरन भी बोलते हैं। जैसे इनका जो असली नाम है उनको हम बोलते हैं सांगाई, सांगाई बोलते हैं ना, तो सांगाई हिरन भी बोलते हैं। ठीक है, और मतलब इसको अगर हम देखना चाहें तो जो मणिपुर का है ना केबुल लमजाओ मतलब नेशनल पार्क जो है यहाँ पे मणिपुर में एक नेशनल पार्क है जिसका नाम है केबुल लमजाओ। ठीक है, अगर आपसे एग्जाम में पूछे तो ये भी आपको पता होना चाहिए। ये नेशनल पार्क में पाए जाते हैं ये नाचने वाले हिरन, जिनको हम बोलते हैं संगाई हिरन। ठीक है, इनकी विशेषता ये भी है और इसको भारत के किसी हिस्से में नहीं पाया जाता। अगर कहीं क्वेश्चन बने कि संगाई हिरन को यहाँ पे भी पाया जाता है, वहाँ पे भी पाया जाता है, तो आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा यानी कि केबुल लामजाओ नेशनल पार्क यानी मणिपुर के अलावा ये हिरन कहीं पे भी भारत के किसी भी हिस्से में नहीं पाया जाता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव को हमने देख लिया। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। चिमनी वन्य जीव अभ्यारण्य किस प्रदेश में है? बताइए, चिमनी वन्य जीव अभ्यारण्य किस प्रदेश में है? केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, इन चारों ऑप्शन में से चूज कीजिए। इसका सही जवाब क्या होगा? ये एक्चुअली पाया जाता है केरल में। ठीक है, चिमनी वन्य जीव अभ्यारण्य किस प्रदेश में है? केरल में। ठीक है, और ये कहाँ पे है? केरल के थ्रिसूर डिस्ट्रिक्ट में। कहाँ पे? थ्रिसूर डिस्ट्रिक्ट, केरल के थ्रिसूर डिस्ट्रिक्ट में है। और ये पश्चिमी घाट पे है। ठीक है, आपको पता है ये केरल यहाँ पे बसता है, तो ये कहाँ पे है? वेस्टर्न घाट पे। तो अगर क्वेश्चन बने कि वेस्टर्न घाट पे पाए जाने वाले वन्यजीव अभ्यारण्य में कहीं चिमनी का नाम आया तो पक्का मार दीजिएगा। ठीक है, तो यहाँ तक आपको पता चला। और यहाँ पक्षियों का एक बहुत अच्छा निवास स्थान भी है। ठीक है, यहाँ पे बर्ड भी क्या करती हैं? रिसाइड करती हैं, यहाँ पे रुकती हैं। ठीक है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। चलिए इस क्वेश्चन के विषय में इतनी जानकारी पर्याप्त है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, मंडला प्लांट जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? बताइए, एम पी एम पी कहाँ पे है? क्वेश्चन नंबर सेवन का सही जवाब क्या होगा बताइए? Uttarakhand, Chhattisgarh, Madhya Pradesh, Uttar Pradesh. Question number seven का राइट आंसर होगा क्या बताइए? मध्य प्रदेश। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका होगा सही जवाब। जो मंडला प्लांट जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है, जीवाश्म किसे कहते हैं? जो जैसे कुछ भी ऑर्गेनिक मतलब जीवाश्म ईंधन का नाम सुना है, जो बहुत सदियों पहले दब गए थे, है ना, और फिर वो मतलब एज ए ईंधन अगर हम यूज़ करते हैं या फिर कोई भी ऑर्गेनिक चीज़ जो दबी हुई थी और वो अपना रूप बदल चुकी है, तो उसको हम जीवाश्म बोलते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या है, मंडला प्लांट जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान, तो इसका कुछ उद्देश्य होगा, है ना, लेकिन हमें उसके डिटेल में नहीं जाना, बस इतना आप जानिए मंडला प्लांट जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में है, ठीक है। और इसकी क्या विशेषता है बताइए। ये मतलब अगर देखा जाए तो दो लाख चौहत्तर हज़ार एक सौ किलोमीटर में फैला हुआ है, दो लाख चौहत्तर हज़ार एक सौ किलोमीटर में फैला हुआ है। कौन? मंडला प्लांट जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान। अब इसकी स्थापना की बात की जाए तो उन्नीस सौ तिरासी में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। तो इतनी जानकारी ठीक है, है ना। तो ऐसे ही एक एक दो दो पॉइंट और ऐड ऑन करते चलेंगे और हम एक अच्छा खासा नॉलेज रिसीव करेंगे। देखिए ये थोड़े से यूनिक क्वेश्चन थे, है ना, तो उनको सिलेक्ट किया गया। ये देखिए, ये तो आपको पता ही होना चाहिए, जो पेरियार राष्ट्रीय उद्यान है वो किस प्रदेश में, ये बड़ा फेमस है और बहुत ही फ्रिक्वेंटली क्वेश्चन बनते हैं। बताइए, तमिलनाडु में, केरल में, आंध्र प्रदेश में या कर्नाटक में? क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, केरल में, ठीक है। अभी हमने इसके पहले भी देखा था और फिर से एक राष्ट्रीय उद्यान आ गया है ना। तो केरल में ही पेरियार राष्ट्रीय उद्यान उपस्थित है, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। अब इसकी विशेषता की बात करें हम तो ये केरल के जो इदुक्की, आपने इदुक्की डैम का नाम सुना था ना, जहाँ पे इदुक्की डैम के मतलब टूटने की वजह से फ्लड आ गया था केरल में, बहुत ज़्यादा लोग त्रासदी में आ गए थे, है ना। तो इदुक्की मतलब एक है वहाँ पे लोकेशन, उसका नाम है पथनामिथ <laughs> उसका नाम ही थोड़ा सा डिफरेंट है, है ना। इदुक्की है लोकेशन और पथनामतित्था, और मतलब ये दोनों क्या है, लोकेशन का नाम है, इदुक्की पथनामतित्था। और ये का किस डिस्ट्रिक्ट में, अगर क्वेश्चन बने कि ये केरल के किस डिस्ट्रिक्ट में है, तो कोट्टयम करके एक डिस्ट्रिक्ट है केरल में, कोट्टयम, ठीक है। कोट्टयम डिस्ट्रिक्ट में ये राष्ट्रीय उद्यान उपस्थित है। अगर इसके क्षेत्रफल के बारे में बात की जाए तो 925 किलोमीटर स्क्वायर है इसका क्षेत्रफल, मतलब ये कितने क्षेत्रफल में फैला है, तो 925 किलोमीटर स्क्वायर एरिया में फैला है। और यहाँ पे कौन-कौन से जीव पाए जाते हैं ये भी आप जान लीजिए, ठीक है। ये क्वेश्चन बन सकता है, है ना, ये इंपॉर्टेंट सेक्शन भी है। तो यहाँ पे हाथी, चीता, सांबर, गौर, जंगली सुअर, जंगली गिलहरी इत्यादि पाए जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ हाथी, ठीक है, चीता, हाथी, चीता, उसके बाद सांबर। देखिए सांबर ही आपसे पूछेगा, बाकी हाथी चीता तो पता ही होता है। सांबर, गौर, गौर, ठीक है, सांबर, गौर, उसके बाद जंगली सुअर, जंगली सुअर खेतों को बहुत खराब करते हैं, ये पता होना चाहिए आपको, जंगली सुअर, और इनका अवैध शिकार भी बहुत होता है। और जंगली गिलहरी, जंगली गिलहरी, ठीक है, जंगली गिलहरी को मैं यहाँ जी से लिख देता हूँ। तो ये सारी विशेषता रही पेरियार राष्ट्रीय उद्यान की। तो जंगली सुअर तो पाए जाते हैं, सांबर और जंगली गिलहरी याद रखिएगा, बाकी गौर और फिर हाथी चीता तो फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं, ठीक है। तो सांबर और जंगली गिलहरी कहाँ पे पाए जाते हैं? तो पेरियार नेशनल पार्क जो केरल में उपस्थित है, किस डिस्ट्रिक्ट में? कोट्टयम में, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला question, question number nine, Palamau tiger reserve क्षेत्र किस प्रदेश में है? पलामाऊ टाइगर रिजर्व क्षेत्र जो है वो किस प्रदेश में है बताइए? तमिलनाडु, पंजाब, झारखंड, हरियाणा। तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर सी, झारखंड, ठीक है। तो पलामू टाइगर रिजर्व झारखंड में है, ठीक है। अब झारखंड के किस डिस्ट्रिक्ट में अगर क्वेश्चन पूछे तो लातेहार करके एक डिस्ट्रिक्ट है झारखंड में, क्या? लातेहार, ठीक है। तो लातेहार डिस्ट्रिक्ट में ये है क्या? पलामू टाइगर रिजर्व। इसका अगर क्षेत्रफल की बात करें तो ग्यारह सौ उनतीस दशमलव नौ तीन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, ग्यारह सौ उनतीस दशमलव नौ तीन। देखिए अगर ये डाटा आपको पता होता है ना, मोटा मोटी भी पता होता है, तो अगर आता है ना आ, मतलब झीलों के या फिर ऐसे आता है टाइगर रिजर्वों के क्षेत्रफल की दृष्टिकोण से उनको असेंडिंग डिसेंडिंग आर्डर में लगाने के लिए, तो अगर मोटा मोटी आइडिया देखिए नौ सौ पच्चीस ने बताया था, अभी एक लाख बहत्तर हज़ार बताया था, है ना। तो ऐसे ही अगर आपको पता रहता है मोटा मोटी तो आप अरेंज करने में सहज हो जाते हैं कि थोड़ा सा भी अगर याद आ जाता है तो टफ क्वेश्चन भी आपसे सॉल्व हो जाता है। इसलिए ये डाटा थोड़ा थोड़ा सा अगर नज़र है तो भी आपके लिए थोड़ा सा फ़ायदेमंद होगा, है ना। इसमें बाघ के अलावा जैसे अगर हम देखें तो इसमें कौन कौन से जानवर पाए जाते हैं उनकी बात करें, ठीक है। तो इसमें पलामू टाइगर रिजर्व में मतलब बाघ के अलावा, बाघ तो पाया ही जाता है, इसके अलावा हाथी, तेंदुआ, सांबर देखिए वहाँ पे भी पाया जा रहा था, कहाँ पे? अभी हमने इसके पहले जिसकी बात करी थी, है ना, कहाँ? पेरियार में सांबर भी पाया जा रहा था। यहाँ पे देखिए हाथी भी पाया जाता है, तेंदुआ भी पाया जाता है। देखिए कॉमन जानवरों को मैं बता रहा हूँ पहले, बाघ, हाथी, सांबर, गौर और बस इतने ही कॉमन है जो पेरियार और पलामाऊ में कॉमन है। यहाँ पे विशेष क्या है? तेंदुआ है, ठीक है, और जंगली कुत्ते हैं। तेंदुआ और जंगली कुत्ते यहाँ पे एडिशनल हो गए। अब मोटी मोटा देखें तो कौन कौन से जानवर हैं, ये भी बाघ तो फ्रिक्वेंटली पाया ही जाएगा, बात हो रही है झारखंड की तो, है ना। बाघ है क्योंकि बाघ पाया जाएगा, वहीं बगल में आपका वेस्ट बंगाल है जो सुंदरबन डेल्टा जहाँ पे वो प्रसिद्ध है, है ना। तो बाघ है यहाँ पे पाया जाता है, हाथी पाई जाती है, हाथी पाया जाता है या पाई जाती है, ठीक है। उसके बाद क्या है, तेंदुआ, तेंदुआ, ठीक है। और क्या है? सांबर। अच्छा चलिए, सांभर से एक चीज़ याद आ रहा है, है ना। आप बताइए सांभर लेक कहाँ है, ठीक है। ये आपके लिए एज अ होमवर्क है, सांभर लेक कहाँ पे है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। गौर और जंगली कुत्ते, ठीक है। अभी गौर हमने देखा था पेरियार में भी, और यहाँ पे एक एक्स्ट्रा आ गया क्या, जंगली कुत्ते, यानी कि फॉरेस्ट में रहने वाले डॉग, है ना। तो ये सारे ज-, जानवर विशेषकर यहाँ पे पाए जाते हैं। कहाँ पे? पलामू टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? झारखंड में, ठीक है। चलिए अब देखते हैं आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन, और इसी तरह से आज का सेशन कंप्लीट होगा। अगर सेशन आपको पसंद आता है, एक्सप्लेनेशन पसंद आता है, डाटा फैक्ट आपको पसंद आते हैं, तो चैनल को शेयर, सब्सक्राइब, लाइक जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये लास्ट क्वेश्चन है, नोकरेक राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में है? ए है अरुणाचल प्रदेश, बी है मेघालय, सी है जम्मू कश्मीर, डी है सिक्किम। तो क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर क्या होगा? बी, मेघालय, ठीक है। जो नोकरेक राष्ट्रीय उद्यान है वो कहाँ पे है? मेघालय में। अब इसकी थोड़ी सी विशेषता हम देख लें, ठीक है। ये कहाँ पे है? मेघालय में आपने सुना होगा तीन पहाड़ियाँ विशेषकर फेमस है, उनके ऊपर जनजातियों के नाम भी हैं। क्या क्या है? गारो, खासी, जैंतिया। ये वेस्ट ईस्ट भी ऐसे ही हैं, ठीक है। जैंतिया, ठीक है, गारो, खासी, जैंतिया, ठीक है। अब ये क्या है, कहाँ पे है नोकरेक? ये जो गारो पहाड़ी है ना, उसके पश्चिमी हिस्से में, यानी कि इधर आसपास में क्या है इसकी स्थिति है नोकरेक राष्ट्रीय उद्यान की, ठीक है। क्षेत्रफल इसका बहुत कम है, इसका क्षेत्रफल देखा जाए तो ये है सैंतालीस दशमलव चार आठ वर्ग kilometre, forty seven point four eight kilometre square, है ना। बस इतना ही इसका क्षेत्रफल है, यानी कि बहुत कम क्षेत्रफल में है क्या नोकरेक राष्ट्रीय उद्यान। और ये फेमस क्यों है बताइए? जो एशियाई एलिफेंट पाई जाती हैं यहाँ पे विशेष कर पाई जाती हैं, एशियाई, एशियन एलिफेंट लिख लीजिए, है ना। एशियन एलिफेंट के लिए ये फेमस है। कौन? नोकरेक राष्ट्रीय उद्यान। और यहाँ पे क्या पाई जाती हैं इसके साथ साथ पक्षियाँ भी, बर्ड्स भी यहाँ पे पाई जाती हैं, ठीक है। और इसकी विशेषता क्या है? इसको 2009 में यूनेस्को ने वन्य जीव रिजर्व घोषित कर दिया। कब? 2009 में किसने? यूनेस्को ने क्या घोषित कर दिया? वन्य जीव रिजर्व, ठीक है, वन्य जीव रिजर्व यानी कि वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन, ठीक है। कब? 2009 में। चलिए इस तरह से आज का सेशन कंप्लीट होता है। और जो भी मैंने बोला, अगर सेशन पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करके खुद जुड़िए और अपने दोस्तों को भी रिकमेंड कीजिए। और जो क्वेश्चन पूछा है उसका डेफिनेटली आंसर दीजिए और कितने क्वेश्चन आपसे सही बने उसको भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालिए। आज का सेक्शन यहीं पे कंप्लीट होता है। चलिए इस सेशन को कंप्लीट करते हैं। आपको बधाई कि आपने यहाँ तक देखा। टेक केयर, राधे राधे, आपका दिन शुभ हो, पढ़ते रहिए, मोटिवेटेड रहिए।